एक बात मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर सही में बात यहां से समझ में आजाए कि आखिर में इसे और एनासी लाई कोगे इसे और इसकी लगाई लड़ेगा करूँ मैं गारंटी से कर सकता हूँ इस ये और एनासी वापी फूड़ी ये लड़ाई हिंदो और मुसल्मान से नहीं है ये मनुभाज का मनुभारी बना तरीप का पिछड़ों का महिराओं का मुसल्मानों का और हिंदुस्तान लग्प जो यहां इस्तेमाल होता है मैं आप से बुल्यारी करूंगा कि हिंदुस्तान सब के इस्तेमाल नहीं होना चाहिए हिंदुस्तान दलित हिंदु नहीं है पिछड़े हिंदु नहीं है अगर दलित हिंदु होते उनके साथ में रोटी बेटी का संबंद करते कि न करते भाई अगर पिछड़े हिंदु होते तो पिछड़ों के लोग भी जन बनते पिछड़ों के लोग भी किस देश के अंदर फूजी में जमीद में सत्ता में उरकी भी भागयदारी होती है मुसल्मानों के खिराथ ले हिंदु करना होता है वरना ये हिंदु नहीं है हैं हिस्दी सुना हिंदूस्तान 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 लव्हां हुश ऑम नहीं रहते बहुत accomplished लेकिन बहुत दिनों से कह रहा है जो तक्रीर करते हैं तमाम है तो हिंदुस्तान हिंदुस्तान सबसे ज्यादा इसलब्ट का इस्ते माद में मुसल्मानों में तुना है जलिक लोग और 32 हिंदुस्तान हिंदुस्तान नहीं करते हैं आब दोषरी किने बरात all तो जतीं मत के मेता तो जातियों और जमार्श के मेताओं को ज्यादा आप मौकाती लिए बोलने के लिए तो कि जम्मीन पर जो बोट पाता है हुकूमत उसी के होती है हुकूमत ये गाना गाने वाले सेलिप्रैटि और इंटलक्वर ये नहीं बनाते हैं जाते और जमार्श का बाल्विकी का चमार का जुमार का लियादो का पुल्विका जात का ओरनेता वो समाज़ हुकुमत बनाता है मों हम भुमनत नहीं बनाते हैं इनको जरूर आप उलाए इनको जरूर सुनें लेकिं इनके लवजों पर अमनों स्मत हो जाएए जोस में बता जाइएगा उक्ति की असलियत 2008 के तो इस देश की जो हुकूमत करती है जाद्म तर्फियां करता है विरादरियां करती है तो इस देश की काता हूं जमीन बदलना है तो एक काहीं बाग यह जो पूरे देश को बदल सकता है कि अधारा 370 जब हटाई जा रही थी मैं तो संसर में रहा हूं तो क्या सबसे ज़्यादा ठाल किसको बनाए गया था धरीतों को क्रहमां तोई ने कहा कि धारा 370 हम इसलिए हटा रहे कि कस्वियर में धरीतों को आरच्षण का लाव नहीं मिल पा रहा हुआ कि यहां है आपको यह समयने की जरूवत होए यह अपे जीदकार नहीं समझा पाएंगे अधरीत को वजिन्दा है और जिन्दगी के जीत में अकीन करने वाले बात करते हैं वह अथी बात है मैं भी कहता हूँ जिन्दा है जिन्दगी के दूख में अकिये तक हो लेकिन जब जब जरिसत के अंदर 370 धारा हट रही थी तो सबसे पहले पहला लग्जे अथा था था कि हम दलिकों के हिंदू कर रहे थे इंको हिंदू बना रहे थे जुक्ति मुसल्मानों के मुसल्मानों की खिराज कोई चीज लाना होता है तो तुर्ण जलिक जो है फिर्णा हिंदू बन जाता वर्ना तो इस लेज़ की हालात यह है कि अगर मुरैना का मामला है एक घूक्ति को दलिट के महिला ने रोटी खिरा दिया कि अगर तो हिंदू होता है तो क्या उसके रोटी में जूत हो जाता है अब ने रोटी से पुत्ता अचूस हो गया अज़त्व शंकराचारिया की तावों पीछे हैं ग्रामार के अलावा कोई और नहीं है ग्रामनी संकराचारिया इस देश के अंदर बन जाता है तक तो दलित हिंदू नहीं होता है जब मुसल्मानों के खिलाब कुछ करना होता है अधियों जब स्मिधान बंकर के ट्यार हुआ था 11 दिसंबर पुतरा फूटा ता रानिला मैदान में और संविधान को जलाए था आज जिस संविधान की बात होते हैं और हर बात बात पर डाक्टर रम्लेटर को भारती जंदा पाटी आरसा अपनाती है यही भारती जंदा पाटी उनके संविधान को जला चुती है उनके उद्रे को जला चुती है इसी आरसत के जो गुलों के थे उन्होंने कहा कि ये तो भारत का संविधान नकल है मनुस्पती लागु होनी चाहिए थी मनुस्पति लागु होना जाहिए आरसत ने कहा है मनुस्पति लागु होना जाहिए अगर इस देश की सब्ता फिछरों को मिलने जा रही है को हम चाहेंगी कि अंग्रोजयों की ही हुटुमत इस देश के लिए पता होगा पिछले मैं आपसे एक घाना चाहूंगा अब क्या कह रहें जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो डेड़ करोर हिंदू हैं उसमें सतर असी फ्रस्त दलीट हैं और दलीटों के साथ में अंग्य आफ नंग्यां होग थाजयार ने शो जोड़ हो और और आज किसी ने कहा कि कश्मीर में कंडितों के साथ बढ़ा में हो हमने कहा विहार के नेता है विहार में वह दबाना था कि जहाँ सैक्रों गलितों को घरों में बंज करके जला दिया जाता है वह उत्पीन नहीं आता है जलित को घरजन कर दिया जाता है घोली पर चाहता है तो मार दिया जाता है हो इत्पीन नहीं आता है तो हमने कहा है कि हमारे जलितों के लिए जिम्मेदार कौन है और कौन नजा आता है तो मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि सहीं मार जो ये शुर्वात परी है आंदूलं का पूरे देस में आंदूलं हो पयकोर्ड भी हो जलित भी होना चाहिए जलित की सभी जातियां पयकोर्ड भी होना चाहिए मुसल्मान भी होना चाहिए अगर ये समीकर अरंग बने गया तिहंदू मुसल्मान का जगड़ा नहीं होने वाला मुसल्मान को पहाना है निसाना दरित है निसाना पिछड़ा है इसलिए ये बाब सम्विधान बताने की है साहिं भाब के ये लगाएं मुसल्मान को पचाने की नहीं है ये सम्मधान को बचाने की है कि गांदी जी का सम्विधान को कांग्रेस का सम्विधान तो पर應該 मेजकर का संविधान पर लुसकी हो इसलिए call होनों कि लगाई हम नहीं है इसलिए को जाने रखता कि आवाज हाद करें किना चाहिए इनी सब्दों के साथ करते हुआ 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 है